गुड मॉर्निंग स्टूडेंट तो आज हम कक्षा सातवीं के हिंदी विषय का चौथा घटक देहात और शहर यह देखेंगे। यह पाठ अभिषेक पांडे जी ने लिखा है और इस प्रस्तुत पाठ में ये जो अभिषेक पांडे जी है, यह इन्होंने अपने समसामयिक विषयों में से मतलब समसामयिक मतलब हमारे आसपास के सामाजिक स्थितियों के बारे में ही उन्होंने क्या किया है, ज़्यादा से ज़्यादा लेखन किया है। और इस प्रस्तुत पाठ में देहात और शहर, इस पाठ में उन्होंने शहर के अपने देहात और शहर के अपने सुख दुख एवं बढ़ती हुई जनसंख्या या लोक संख्या के अभिशाप पर अनेक सुझाव दिए हैं। आजकल की स्थिति या ज़माने में देखो, लोक संख्या दिन ब दिन क्या होती जा रही है, बढ़ती जा रही है और इस पर क्या उपाय हमें करना चाहिए, इस प्रकार की चर्चा इन पत्रों के द्वारा यहाँ पर बताई गई है। तो देखो, पहला जो पत्र है तो वह किसने किससे लिखा है? देहात मतलब गांव ने शहर से लिखा है। दिनांक एक अगस्त 2017। देखो, प्रिय मित्र शहर, यहाँ पर देहात अपने मित्र शहर को पत्र लिख रहा है और कह रहा है कि प्रिय मित्र शहर नमस्कार, कल तुमसे बात हुई, मेरे सुख दुख के संबंध में पूछा, धन्यवाद। बहुत सारी बातें मन में है, सब कुछ दूरध्वनि पर कहना मुश्किल है, सोचा पत्र ही लिखूं। अब मैं अपना दुखड़ा क्या रोऊं, चलिए इस बार कुछ अच्छी बातें भी तुमसे साझा करता हूँ। डिजिटल क्रांति का थोड़ा असर हमारे गांव में भी दिखाई पड़ने लगा है। मोबाइल के माध्यम से नित नवीन सूचनाएं हम तक पहुंचने लगी है। स्वच्छ ग्राम स्वस्थ ग्राम परियोजना घर घर तक पहुंच गई है। ग्रामजन भी शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार, खेती के औजारों और आधुनिक खेती पद्धतियों को थोड़ा थोड़ा जानने लगे हैं। घर घर में शौचालय जैसी सुविधा के प्रति लोग जागरूक हो रहे हैं। तो गांव ने शहर से क्या कहा? कल तुमसे बात हुई, कल तुमसे मेरी क्या बात हुई? मैं तो बात होने पर कल तुमसे बात हुई, मेरे सुख दुख के संबंध में पूछा, धन्यवाद। कल तुमसे मेरी कहाँ बात हो गई कि दूरध्वनि पर या फ़ोन पे तुम्हारी बात हो गई, मेरे सुख दुख के संबंध में मेरा हालचाल तुमने पूछा, मुझे बहुत ही अच्छा लगा, तो इसलिए मैं तुम्हारा क्या करता हूँ, धन्यवाद करता हूँ, तुम्हें धन्यवाद देता हूँ। बहुत सारी बातें मेरे मन में है। देहात मतलब गांव क्या बोलता है कि बहुत सारी बातें मेरे मन में है, सब कुछ दूरध्वनि पर कहना मुश्किल है। सब कुछ कल तुमसे मेरी फ़ोन पर बात हो गई, हम दो, दोनों ने क्या कर दिया, एक दूसरे का हालचाल भी पूछ लिया, पर जितना मेरे मन में है वह सारी बातें फ़ोन पर बताना बिल्कुल क्या है, मुश्किल है, आसान नहीं है। इसलिए सोचा तुम्हें पत्र ही लिखूँ और पत्र में सविस्तर सब कुछ लिख डालूँ कि मेरे मन में क्या क्या है। अब मैं अपना दुखड़ा क्या रोऊँ, दुखड़ा मतलब मन की बुरी अवस्था। चलिए इस बार कुछ अच्छी बातें भी तुमसे साझा करता हूँ। चलिए इस बार मतलब इस पत्र के माध्यम से तुमसे मैं कुछ अच्छी बातें भी करता हूँ। डिजिटल क्रांति का थोड़ा असर हमारे गांव में भी दिखाई पड़ने लगा है। डिजिटल मतलब आधुनिक तंत्रज्ञान, मतलब आजकल कंप्यूटर, इंटरनेट सब कुछ कैसा है, डिजिटल हो गया है। तो इसलिए यह डिजिटल इस क्रांति के, डिजिटल क्रांति मतलब ये जो नया बदल हो गया है, क्रांति का अर्थ क्या हो, होता है, बदल। तो ये थोड़ा असर हमारे गांव में भी, मतलब इसका परिणाम हमारे गांव में भी थोड़ा थोड़ा दिखाई देने लगा है। मोबाइल के माध्यम से नित नवीन सूचनाएं हम तक पहुंचने लगी है। मोबाइल पर व्हाट्सअप होता है, देखो कौन सी भी घटना अगर हो गई हो तो झट से वह मोबाइल पे व्हाट्सअप पे आ जाती है। तो इसलिए गांव या देहात कहता है कि मोबाइल के माध्यम से जो नवनवीन सूचनाएं होती है वह हम तक जल्दी पहुंच जाती है। स्वच्छ ग्राम स्वस्थ ग्राम परियोजना घर घर तक पहुंच गई है। स्वच्छ ग्राम मतलब स्वच्छता, स्वच्छ ग्राम स्वस्थ ग्राम ये क्या है, एक योजना है और यह योजना हमारे यहाँ गांव में घर घर तक पहुंच पहुंच गई है। ग्रामजन भी शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार, खेती के नवीन औजारों एवं आधुनिक खेती की पद्धतियों को थोड़ा थोड़ा जानने लगे हैं। ग्रामजन मतलब गांव के लोग। गांव के लोग क्या करने लगे हैं, शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार, खेती के नवनवीन औजारों और आधुनिक पद्धति से किस प्रकार खेती की जाती है, कैसे तंत्रज्ञानों का उपयोग किया जाता है, इसके बारे में थोड़ा थोड़ा अब तक जानने लगे हैं। घर घर में शौचालय जैसी सुविधा के प्रति के लोग क्या हो गए हैं, अब जागरूक हो गए हैं। तुम्हारे शहर में जिस प्रकार घर घर शौचालय है, उसी ही प्रकार हमारे गांव में भी लोग शौचालय का महत्व समझने लगे हैं और घर घर में शौचालय जैसी सुविधा के प्रति लोग क्या हो रहे हैं, जागरूक हो रहे हैं। Thank you.